हनुमान का सागर पार करना बड़े बड़े गजराजों से भरे हुए महिंद्र पर्वत के समतल प्रदेश में खड़े हुए हनुमान जी बहां जलाश्य में स्थित हुए विशालकाय हाथी के समान जान पड़ते थे सूर्य, इंद्र, पवन, ब्रम्हा आदी देवों को प्रणाम कर हनुमान जी ने समुद्र लंगन का द्रिर निश्चय कर लिया और अपने शरीर को असीमित रूप से बढ़ा लिया उस समय वे अगनी के समान जान पड़ते थे उन्होंने अपने साथी वानरों से कहा, हे मित्रों जैसे श्री रामचंद्र जी का छोड़ा हुआ बान वायुबेग से चलता है वैसे ही तीब्र गती से मैं लंका में जाऊंगा और वहां पहुँच कर सीता जी की खोज करूंगा यदि बहां भी उनका पता न चला तो रावन को बान्द कर रामचंद्र जी के चरणों में लाकर पटक दूंगा आप विश्वास रखें कि मैं सर्वता कृतकृत्य होकर ही सीता के साथ लोटूंगा अन्यता रावन सहित लिनकापूर को ही उखाड़ कर लाउंगा इतना कहकर हनुमान आकाश में उचले और अत्यन तीवर गती से लनका की ओर चले उनके उरते ही उनके जटके से साल आदी अनेक व्रिक्ष प्रित्वी से उखड़ गए और वे भी उनके साथ उड़ने लगे फिर थोड़ी दूर तक उड़ने के पश्चात वे व्रिक्ष एक एक करके समुद्र में गिरने लगे व्रिक्षों से प्रिथक होकर सागर में गिरने वाले नाना प्रकार के पुश्पै से प्रतीत हो रहे थे मानो शरद रितु के नक्षत जलकी लहरों के साथ अटखेलियां कर रहे हो तीव्र गती से उड़ते हुए महाकपी पवंसुत ऐसे प्रतीत हो रहे थे जैसे कि वे महासागर एवं अनन्त आकाश का आचमन करते हुए उड़े जा रहे हैं तेज से जाजवल्यमान उनके नेत्र हिमाले पर्वत पर लगे हुए दो दावानलों का ब्रहमुत्पन करते थे कुछ दर्शकों को ऐसा लग रहा था कि आकाश में तेजस्वी सूर्य और चंद दोनों एक साथ जलनिधी को प्रकाशित कर रहे हुँ उनका लाल कटी प्रदेश पर्वत के वक्षस्थल पर किसी गेरु के खान का ब्रहम पैदा कर रहा था हनुमान के बगल से जो तेजानधी भारी स्वर करती हुई निकली थी वह घंगोर वर शाकाल की मेगों की गरजनासी प्रतीत होती थी आकाश में उरते हैं उनके विशाल शरीर का प्रतिबम समुद्र पर पढ़ता था तो वह उसकी लहरों के साथ मिलकर ऐसा भ्रहम उत्पन करता था जैसे सागर के वक्ष पर कोई नौक तेरती चली जा रही हो इस प्रकार हनुमान निरंतर आकाश मार्ग से लंका की ओर बड़े जा रहे थे डॉट हनुमान के अद्भुद बल और पराक्रम की परीक्षा करने के लिए देवता, गंधर्व, सिध्ध और महर्शियों ने नागमाता सुर्सा के पास जाकर कहा है नागमाता तुम जाकर वायुपुत्र हनुमान की यात्रा में विग्ण डाल कर उनकी परीक्षालों की वेलनका में जाकर रामचंद्र का कार्य सफलता पूर्वक कर पाएंगे या नहीं रिशियों के मर्म को समझ कर सुर्सा विशालकाय राक्षसनी का रूप धारं करके समुद्र के मध्य में जाकर खड़ी हो गई और उसने अपने रूप को अत्यंत विक्रित बना लिया हनुमान को अपने सम्मुख पाकर वह बोली आज मैं तुम्हें अपना आहार बना कर अपनी क्षुधा को शांत करूँगी मैं चाहती हूँ तुम स्वयम मेरे मुख में प्रवेश करो ताकि मुझे तुम्हें खाने के लिए प्रयत्नना करना पड़े सुर्सा के शब्दों को सुनकर हनुमान बोले तुम्हारी इच्छा पूरी करने में मुझे कोई आपत्ती नहीं है किन्तु इस समय मैं योध्या के राजकुमार रामचंद जी के कार्य से जा रहा हूँ उनकी पत्नी को रावन चुरा कर लंगा ले गया है मैं उनकी खोज करने के लिए जा रहा हूँ तुम भी राम के राज्य में रहती हो इसलिए इस कार्य में मेरी सहायता करना तुम्हारा करतव यह है लंका से मैं जब अपना कार्य सिध़ करके लोटूँगा तब अवश्य तुम्हारे मुक में प्रवेश करूँगा यह मैं तुम्हें वचन देता हूँ हनुमान की प्रतिग्या पर ध्यान ना देते हुए सुर्सा बोली जब तक तुम मेरे मुख में प्रवेश ना करोगे मैं तुम्हारे मार्ग से नहीं हटूँगी यह सुनकर हनुमान बोले अच्छा तुम अपने मुख को अधिक से अधिक खोल कर मुझे निगल लो मैं तुम्हारे मुख में प्रवेश करने को तैयार हूँ यह कहकर महाबली हनुमान ने योग शक्ती से अपने शरीर का आकार बढ़ा कर चालीस कोस का कर लिया सुर्सा भी अपूर्व शक्तियों से संपन्न थी उसने ततकाल अपना मुख सी कोस तक फैला लिया हनुमान ने अपना शरीर एक अंगूठे के समान छोटा कर लिया और ततकाल उसके मुख में गुसकर बाहर निकल आये फिर बोले अच्छा सुर्सा तुम्हारी इच्छा पूरी हुई अब मैं जाता हूँ प्रणाम इतना कहकर हनुमान आकाश में उर गए डौट पवन्सुत थोड़ी ही दूर गए थे कि सिनह का नामक राक्षसनी की उन पर द्रिष्टी पड़ी वह हनुमान को खाने के लिए लाले थो ओठी वह च्छाया ग्रहन विद्या में पारंगत थी जिस किसी प्राणी की च्छाया पकड़ लेती थी वह उसके बंधन में बंधा चला आता था जब उसने हनुमान की छाया को पकड़ लिया तो हनुमान की गती अवरुध हो गई उन्होंने आश्चर्य से सिन्हिका की ओर देखा वे समझ गए, सुग्रीब ने जिस अद्भुत छाया ग्राही प्रानी की बात कही थे, संभवत यह वही है यह सोच कर उन्होंने योगबल से अपने शरीर का विस्तार मेग के समान अत्यंत विशाल कर लिया सिन्हिंका ने भी अपना मुक ततकाल आकाश से पाताल तक फैला लिया और गरचती है उनकी ओर दोड़ी यह देखकर हनुमान अत्यंत लगू रूप धारन करके उसके मुक में जा गिरे और अपने तीक्षन नाखुनों से उसके मरमस्थलों को फार डाला डॉट इसके पश्चात बड़ी फूर्ती से बाहर निकल कर आकाश की ओर ओर चले राक्षसनीक्षत विक्षत होकर समुद्र में गिर पड़ी और मार गई